रजनी कान्त के दामाद और फिर्म रांजना से दर्शकों के दिलों में जगह बनाने वाले धनुष इन दिनों अजीब सी मुश्किल में फस गए हैं मैलूर के एक दालत ने धनुष को सम्मन भेजा है जिसमें मदुरई के एक दमपती ने उन पर अपने असली बेटे होने का दावा किया है अदालत ने अगले साल 12 जनुवरी से पहले धनुष को कोर्ट में पेश होने का आदेश दिया है मदुरई के रहने वाले रेटायर्ड बस कंडेक्टर, काती रेशन और उनकी पतनी मिनाक्षी ने अदालत में धनुष के बच्पन की कुछ तस्वीरें और बर्ट सर्टिफिकेट पेश कर धनुष पर अपने असली बेटे होने का दावा किया है इसके जाद उन्होंने धनुष से हर महीने 65,000 रुपए का घर खर्च देने की मांगी है बुज़ग दमपती की माने तो धनुष का असली नाम कलाई सिल्वम है जिसने मैलूर में दस्वी तक RC हायर सिकंडरी स्कूल और Government Boys हायर सिकंडरी स्कूल में पढ़ाई की है आपको बदा दें कि तमिल फिल्मों की निर्देशक और निर्माता कस्तूरी राजा के घर धनुष का जन्म हुआ था आज धनुष तमिल फिल्मों में बतौर अबिनेता के साथ साथ एक सफल फिल्म निर्माता और गीतकार है धनुष रजनी कांद के दामाद भी हैं वागी धनुष के लिए ये बेहद अजीब सी इस्तिती है कोला वरी डीसे लोगों को तरकने पर मजबूर करने वाले धनुष इस दुविधा से खुद को कैसे निकालेंगे फिलहाल ये दिखना बाकी है दिखते रहेंगे डीबी लाइव